यार ये क्या बवासीर फैला रहे हो यार सोशल मीडिया पर। अब जब से ही रावण के साथ Adipurush का कंपैरिजन शुरू हो गया है कि उसका VFX अच्छा था, 10-12 साल पहले मूवी बन गई थी, तो हाँ ठीक है अच्छा था। रावण का VFX भी 100% इतना ठीक नहीं था, पर फिर भी Adipurush के हिसाब से वो बहुत अच्छा था। उस टाइम पे बनी हुई मूवी के हिसाब से अगर हम उसको कंपैरिजन करें तो बहुत अच्छा था। तो वो देखने में बहुत अच्छा लगता था, जैसे हर पार्टिकल इकट्ठा हो रहा है, बॉडी उसकी बिल्ड हो रही है, जैसे गेम के फीचर होते हैं उसी तरह, तो वो देखने में अच्छा लगता था। पर अब लोग सोशल मीडिया पर एक अलग ही चीज फैला रहे हैं, जिसमें एक अलग ही क्लिप वायरल कर रहे हैं, जिसमें लोग बता रहे हैं कि Ra.One 2 बन रही है भाई साहब, ये देखिए इसके सीन लीक हो रहे हैं। लोग अलग अलग थंबनेल बनाकर वीडियो को प्रमोट कर रहे हैं कि अरे अरे देखो भाई साहब Ra.One 2 बन गई, शूटिंग शुरू हो गई है, डायरेक्टर साहब ने बोल दिया है कि इस बार का VFX एकदम हाई लेवल का होगा, ये होगा वो होगा। ऐसा मत करो यार, गलत न्यूज़ क्यों फैला रहे हो। चलो इसको छोड़ो, Adipurush के ऊपर हमने पहले बहुत बातें कर ली हैं, पर जिस चीज़ के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें Adipurush का डायरेक्टर इन्वॉल्व हो गए हैं, om राऊत। उनका कहना है कि जो ये रिएक्शन आ रहे हैं टीजर के, उससे मेरा दिल टूट सा गया है, एकदम दिल धड़क धड़क हुआ, उसके बाद वो टूट गया। और ये बात उन्होंने कब कही? जब उन्होंने एक स्पेशल स्क्रीनिंग रखी थी 3D में Adipurush की। अब उन्होंने बोल दिया है कि ये जो मूवी मैंने बनाई है ना वो 3D के लिए है, वो बड़े पर्दे के लिए है भाई साहब। आप मोबाइल में देखोगे तो वो आपको मजा नहीं आएगा, तो आपको लगेगा कि यार ये तो बेकार है। ठीक है, बेकार है तो बेकार है, पर मुझे आप एक चीज बताइए, माना कि ये हमें बड़े पर्दे पर अच्छी लगेगी, हमको 3D में ही अच्छी लगेगी जब हम सिनेमा हॉल में देखेंगे, पर आप हमको बताइए कि जब हम 3D में ये मूवी देखने जाएंगे तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि जिस पर रावण बैठ के आ रहा है, जिस चमगादड़ पर, हमको मोबाइल में तो वो चमगादड़ ही दिखाई दे रहा है, जब हम सिनेमा में देखेंगे तो क्या चमगादड़ की जगह पर वहाँ पर ड्रैगन आ जाएगा, गेम्स ऑफ थ्रोन वाला क्या आ जाएगा? रहेगा तो वही ना। इस चीज को आप कैसे बदलोगे? ठीक है, आपकी सोच क्या है वो अलग चीज है, उसके ऊपर तो हम डिबेट करेंगे ही नहीं, हमने कौन सा अपना पैसा लगाया। बाकी जब मूवी आएगी तब देख लेंगे, सिनेमा घरों में जनवरी में आ जाएगी। तो आपके क्या विचार हैं मुझे कमेंट करके बता दीजिए। om राऊत जी ने जो बोला है, क्या आप भी इस बात से सहमत हैं कि जब 3D में आएगी तो जो कार्टून हमको 2D में दिख रहे हैं मोबाइल में, वो 3D में आते ही एकदम चेंज हो जाएंगे? बाकी हम कुछ दूसरी बातें भी कर लेते हैं, जैसे कि PS-1 movie कब से ही सिनेमा घरों में लगी है, उसके ऊपर हमने ज्यादा बात की नहीं थी कि उसका कलेक्शन कहाँ जा रहा है, सिनेमा घरों में चल भी रही है कि नहीं चल रही है। लोग लगता है भूल गए हैं। नहीं, पर हम आपको भूलने नहीं देंगे भाई साहब, आपको अपडेट देंगे। तो यहाँ पर हम आपको ब्रह्मास्त्र, PS, इन सभी की कलेक्शन दिखाने वाले हैं, कौन कहाँ पर चल रही है और कितना कितना पैसा कमा ली है। तो PS-1 ने यार अपना 200 करोड़ टारगेट पूरा कर लिया है। आप ये देख सकते हो कि मणिरत्नम की मूवी 200 करोड़ पार कर गई है और ये वर्ल्ड वाइड है, और पूरी ग्रोस वाली है ये कलेक्शन। उसके बाद हम बात करते हैं कि 25-26 दिन हो गए हैं ब्रह्मास्त्र को।
उसके
तो ब्रह्मास्त्र को तो लोग भूल ही चुके थे, फर्स्ट वीक तक ही उसका क्रेज था पूरा। तो ब्रह्मास्त्र अपने 25 दिनों के बाद 425 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है। तो इसका जो टोटल बजट था वो 300 करोड़ का था, 425 करोड़ ऑलरेडी कमा चुकी है और कई की जगह पे अभी भी चल रही होगी।
तो ठीक है।
अपना प्रॉफिट इसने ले लिया। होप दूसरा जो पार्ट है वो जल्दी ही रिलीज कर दें, उसमें भी अगर 10 साल लगाएंगे फिर तो क्या ही कहने।
और
तीसरा पार्ट आते आते तक तो हमारे बच्चे वो Movie review करते हुए आपको दिखेंगे। बताने को तो मैं आपको विक्रम वेधा का भी कलेक्शन बता दूं, पर रहने दीजिए, बाद में आप बोलोगे कि तो आप बस इतना ही समझ लीजिए कि वो मूवी अपना जितना बजट है ना उसको भी पूरा नहीं कर पाएगी।
कम बता रहा है
बाकी पैसा तो PS1 पे भी बहुत लगा है, 500 की बात हो रही थी, वो अपना पैसा पूरा कर लेगी?
कि तो क्या
अभी सिर्फ 200 ही कमाया। चलो जो होगा आपको अपडेट मिल जाएगी।
है।
इतना ही था आज की वीडियो में। आप थोड़ा कमेंट करके बता दीजिए कैसी लग रही है वीडियो, और om राऊत जी का जो वो 3D वाला बात है उसके ऊपर है कोई आपकी टिप्पणी तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, कहीं घूमते फिरते आ गए हो तो थोड़ा सब्सक्राइब करते हुए जाना, वो लाल वाले बटन को थोड़ा हिला देना ताकि वो ग्रे हो जाए, घंटे को भी एक आधा थप्पड़ मार देना, ठीक है।
बाकी
मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं, आपको देते रहेंगे अपडेट।
बहुत।
तब तक के लिए जय हिंद।